Electric field का फॉर्मूला दिया है आपको, ए बी और सी के यूनिट निकालनी है, ठीक है। अब यहाँ देखो, अगर ये electric field है तो ये जो पूरा है ये सब प्लस में है, मतलब ये जो a x cube upon I vector ये ई के बराबर है, ये भी ई के बराबर है और ये पूरा भी ई के बराबर है। अब आप देखो इसमें ऑप्शन में आओ पहले, ठीक है। पहला वाला आपका न्यूटन वाले में, तो पहले में अपन electric field का फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, force acting per unit charge is newton per coulomb. दूसरा वाला वोल्ट पर मीटर में है, तो यहाँ पर मैं कौन सा फॉर्मूला यूज़ करूँगा, electric field is V by D, that is volt per metre वाला यूनिट यूज़ करूँगा, ठीक है। और तीसरे में फिर से न्यूटन में है, तो तीसरे में फिर से इसी फॉर्मूले का यूज़ करूँगा। अब देखो बहुत ईजी है, सीधे आप लिखो ए एक्स क्यूब किसके बराबर होगा, electric field ई के, तो ए हो जाएगा electric field into x cube, electric field होता है न्यूटन पर कूलम, एक्स आपका डिस्टेंस है तो मीटर क्यूब, तो newton metre cube upon coulomb, ये केवल ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। बाकी आप दूसरे भी निकाल सकते हो। देखो दूसरा वाला B Y, B Y is equal to E, ठीक है। अब बी वाई मतलब मीटर हो गया, अब यहाँ पर सारे ऑप्शन वी में दिए हैं तो वोल्ट पर मीटर यूज़ करो, मीटर मीटर मल्टीप्लाई करो तो बी कितना आ गया, बी आ गया volt per metre square. Last वाला देखो सी जेड स्क्वायर, अब यहाँ देखो फिर से आंसर सारे न्यूटन में दिए हैं, तो ये हो जाएगा न्यूटन पर कूलम, ठीक है। अब ये जेड स्क्वायर मतलब जेड मतलब एम मीटर यूनिट है, लेंथ है, तो ये आपका आंसर हो गया C will be equal to newton metre square C. Option A is the right answer. I hope it is clear to you. Thank you for watching. Bye bye. Keep loving, keep supporting. Bye.